हे कर्क राशि वालों, कैसे हो आप सब? मैं टेरोट रीडर पूनम वर्मा आप सभी का अपने चैनल Sai tarot triple seven में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो यस, आज हम अप्रैल मंथ की रीडिंग करने वाले हैं और अप्रैल का मंथ क्या कुछ आपके लिए लेकर के आने वाला है, कैसी क्या आपकी एनर्जीज रहेगी, सब कुछ यहाँ जानने की कोशिश करेंगे। एक रिक्वेस्ट मैं आपसे सबसे पहले करना चाहूँगी कि वीडियो को पूरा देखिएगा और मिस मत कीजिएगा। साथ ही मैं मैं अनाउंस करना चाहूँगी, मेरा एलेवेंथ टेरोट राइडर डेक का बेच, अगर आप मुझसे टेरोट सीखना चाहते हो तो स्टार्ट हो रहा है 11 अप्रैल से। तो अगर आप इनरोलमेंट कराना चाहते हो, टेरोट सीखना चाहते हो मुझसे, तो आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हो। ध्यान रखिएगा, रजिस्ट्रेशन चालू है और 11 अप्रैल से आपका कोर्स स्टार्ट हो जाएगा। फीस डिटेल और कैसे क्या इस कोर्स को करना है ये आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अप्रैल मंथ की आपकी क्या सबसे बड़ी ब्लेसिंग या सबसे बड़ा चेंज आपकी लाइफ में होने वाला है? Please divine, please angels guide कीजिएगा। कर्क राशि के लिए क्या मेजर चेंज या मेजर ब्लेसिंग कर्क राशि वालों की लाइफ में आने वाली है? तो यहाँ पे है द जजमेंट का कार्ड। ओके, सबसे पहले जो मैं आपके लिए अप्रैल के मंथ में आपके लिए एनर्जी देख रही हूँ वो है कि आप बहुत ही आ, आधार का आधार आपके जीवन में एक बनने वाला है, ठीक है। एक आधारशिला, एक बेसिक से आपकी चीज़ों की शुरुआत हो रही है। जजमेंट का कार्ड है, तो यानी कि जैसा कर्मा कर रहे हो वैसे ही आपको फल भी मिलेंगे, क्योंकि जजमेंट यानी कि कोई फैसला सुनाया जाने वाला है इस अप्रैल के महीने में। तो आपके मेहनत का, आपके गुड कर्मा को फल आपको ये अप्रैल के महीने में मिलेगा। साथ में जो अप्रैल के महीने में मुझे बड़ी ब्लेसिंग दिख रही है वो है आपके हार्ट चक्रा की हीलिंग। हीलिंग आपके सभी चक्रा की होगी, लेकिन स्पेशली अगर आप दिल के मामले में किसी वजह से परेशान हैं, किसी को फॉरगिव नहीं कर पा रहे हो या किसी स्टकनेस में घिरे हुए थे, निकल नहीं पा रहे थे उसको माफ़ करके, तो यहाँ पे आप उसको फॉरगिव कर पाओगे और आप अपने दिल को भी हील कर पाओगे, एक्सेप्टेंस के नेचर में रहोगे और बहुत ज़्यादा यहाँ पे एक रियलिटी पर पर्सन दिखाई दे रहे हो, रियल, रियलिस्टिक पर्सन, ठीक है, रियलिस्टिक पर्सन दिखाई दे रहे हो, जहाँ पे अपना, अपने दृष्टिकोण के साथ साथ दूसरे का दृष्टिकोण भी समझने की कोशिश करोगे कि उसकी लाइफ के अनुसार उसके हिसाब से कैसे क्या चल रहा है, ठीक है। आप बहुत ही वाइजली हर चीज़ों को एक्ट करोगे और कुछ भी करने से पहले उसको बार-बार एनालाइज करोगे कि यस मुझे ये चाहिए या नहीं चाहिए, करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। अगर किसी प्रकार की जिद भी आप लेकर के चल रहे हो या किसी प्रकार का बैड हैबिट लेकर के चल रहे हो तो अप्रैल के मंथ में यहाँ पे आपकी हीलिंग लगते हुए दिखाई दे रही है कि आप उन चीज़ों को, उस टॉक्सिटी को, उस बैड हैबिट को अपनी लाइफ से रिमूव कर पाओगे और एक नई शुरुआत कर पाओगे। वाटर की एनर्जी है, आप यहाँ पे देखोगे तो वाटर की एनर्जी और कैंसर वाटर साइन ही होती है, तो कहीं ना कहीं आप, आप बहुत ही अपनी एनर्जी में रहने वाले हो। वाटर एनर्जी क्या होती है, पानी को जिस चीज़ में डाला जाता है उसी चीज़ का आधार ले लेता है, ठीक है। तो यहाँ पे मुझे दिखाई दे रहा है कि आप बहुत ही रिस-, रिस्पेक्टिव पर्सन में रहोगे। आई थिंक मैं सही प्रोनाउंस कर रही हूँ, यानी कि आप अपनी सिचुएशन में जैसी सिचुएशन है उसी के अनुसार ढलने, ढल जाओगे, ठीक है। आप जिद लेकर के नहीं चलोगे, आ, समय के साथ बहोगे, समय के साथ काम करोगे, ठीक है। किस्मत जहाँ लेकर जा रही है वहाँ आप शांति से ले चलना पसंद करोगे, ठीक है। तो ये कुछ एनर्जीज आपकी दिखाई दे रही हैं। और क्या जान लेते हैं आपके लिए क्या एनर्जीज आ रही हैं अप्रैल के मंथ में और क्या ब्लेसिंग आ रही है अप्रैल के मंथ में। आपका यहाँ पे मुझे दिखाई दे रहा है कि योग पर बहुत आपका फोकस रहेगा। आप शायद योगा लर्निंग करना चाहोगे या फिर योगा बहुत दिन से करना चाहते थे पर योग नहीं कर पा रहे थे, तो यहाँ पे योग आप करते हुए दिखाई दे रहे हो। एक रीप्रैक्टिस भी आप इनकी कर, करते हुए दिख रहे हो। तो फर्स्ट कार्ड है आपके लिए सरप्राइज, कुछ है जो आपके लिए आ रहा है। जजमेंट का कार्ड यानी कि कोई फैसला, और यहाँ भी कुछ अनएक्सपेक्टेड आपकी लाइफ में आ रहा है जिसको बहुत दिनों से आप इंतज़ार कर रहे थे, वो सरप्राइज आपकी लाइफ में आते हुए दिखाई दे रहा है। बस जिद की एनर्जी से निकलिएगा, ठीक है। सिचुएशन के हिसाब से थोड़ा सा ढलने की कोशिश कीजिएगा, पानी की तरह, जैसे पानी को जिस बर्तन में रखा जाता है उसी में वो ढल जाता है, तो वैसे ही ढलने की कोशिश कीजिएगा। सेकंड है मदर मेरी। तो यस, अगर आप किसी प्रकार की आप लाइफ में ऐसी जगह फंसे हो जहां आपको लगता है कि कोई आपको थोड़ा सा प्रेम दे, थोड़ी सी करुणा दे, तो यहाँ मदर मेरी आपकी लाइफ में आ रही हैं, जो आपके लिए करुणा लेकर के आ रही हैं और बहुत सारी ब्लेसिंग्स लेकर के आ रही हैं। Mother Mary and the unicorn are blessing you.
तो यहाँ पे मदर मेरी और यूनिकॉर्न दोनों ही आपके लिए बहुत सारे मिरेकल्स लेकर के आ रही है, ब्लेसिंग लेकर के आ रही है। और यहाँ भी आर्कएंजल गैब्रियल है, जाफियल है, जो कि आपके लिए बड़ा फैसला, बड़ी ब्लेसिंग लेकर के आते हुए दिखाई दे रहे हैं। ठीक है, अगर किसी तरीके की आप हेल्प चाहते हैं तो वो हेल्प भी आपकी लाइफ में आते हुए दिखाई दे रही है। कुछ और एनर्जीज देख लेते हैं, कुछ और एनर्जीज कर्क राशि वालों के लिए, कुछ और एनर्जीज। फर्स्ट कार्ड है डेविल, सेकंड कार्ड है आपका knight of pentacles. Okay, clearly यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि बॉटम में देखिए एस ऑफ कप का कार्ड। तो देखो यहाँ पे कुछ चीज़ों में आप जिद लेकर के चल रहे थे और कहीं ना कहीं उस जिद की वजह से या कोई बैड हैबिट की वजह से, जिनको आपको पता है कि ये मेरे लिए टॉक्सिक है और मुझे इनसे निकलना है, इस टॉक्सिटी को बाहर निकालना है, लेकिन निकाल नहीं पा रहे हो क्योंकि आपको उस चीज़ की आदत पड़ गई, आपको अपनी कंफर्ट जोन में आदत पड़ गई है। ठीक है, तो यहाँ पे उसकी वजह से क्या है, यहाँ पे चीज़ें स्लो डाउन चल रही हैं आपकी लाइफ में, या फिर चीज़ें फंसी हुई हैं, मूवमेंट नहीं दिख हो रहा है, चेंज नहीं आ रहा है। तो वहाँ पे मैं देख रही हूँ कि हीलिंग लगेगी, क्योंकि बॉटम में आपके कार्ड है एस ऑफ कप का। तो यहाँ पे हीलिंग आते हुए दिखाई दे रही है, पीस आते हुए दिखाई दे रही है। लेकिन अगेन कहूँगी कि खुद से भी थोड़ी सी कोशिशें करना है, ठीक है, दूसरे के पर्सपेक्टिव को समझना है और यहाँ पे आप समझते हुए दिखाई दे रहे हो। मैं अगेन कहूँगी यहाँ पे हीलिंग आपकी लाइफ में आ रही है, इस एनर्जी में, इस एनर्जी से, इस एनर्जी से आपकी लाइफ में हीलिंग आ रही है। अब आप स्टकनेस से निकल रहे हो, किसी सिचुएशन से बाहर आ रहे हो। अगर किसी सिचुएशन में हैंग थे तो वहाँ से भी एक डिसीजन लेकर के आप आगे बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हो। और जो चीज़ें रुकी हुई थी, जहाँ पे ग्रोथ रुकी हुई थी, वो ग्रोथ भी इम्प्रूव होगी, फिर से प्रोसेस आपकी लाइफ में चालू होते हुए मुझे दिखाई दे रही है। चलिए और कुछ देख लेते हैं आपके लिए क्या है गणपत जी की तरफ से मैसेज। आपके लिए गणपत जी आपको क्या गाइड करना चाहते हैं? Please divine, please angels guide कीजिएगा। गणपत जी क्या ब्लेस करना चाहते हैं कर्क राशि वालों को? रिफ्लेक्शंस, रिफ्लेक्शन। देखो पानी एक मिरर की तरह है, जैसा इसको दोगे वैसे ही आपकी लाइफ में एनर्जी आएगी। तो यहाँ पे करुणा दीजिए, अगर आप अपनी लाइफ में करना चाहते हैं तो करुणा दीजिए, करुणा देंगे तो उसका रिफ्लेक्शन आपको मिलेगा। अगर आप किसी के साथ में गुड कर्मा कर रहे हो, ऑनेस्टी से वर्क कर रहे हो, किसी की हेल्प कर रहे हो, तो वो आपके रिफ्लेक्शन में आपके कर्मों का फल आपको मिलेगा। तो जो आपने कर्मा किया उसका आपका कर्मों का फल आपको मिलेगा। बस यहाँ पे ध्यान रखिएगा, यहाँ भी चार नंबर की एनर्जी है। चार नंबर कभी-कभी जिद्दी एनर्जी हो जाती है, थोड़ा सा अपनी जिद से बाहर निकलिएगा। बाकी यहाँ पे गणपत जी आपकी सारी सिचुएशन को संभाल लेंगे, ऑब्स्टिकल्स को रिमूव कर देंगे। साथ में यहाँ पे मुझे दिखाई दे रहा है कि आपका यहाँ पे higher self chakra, higher self chakra आपका काफ़ी मजबूत रहेगा। और कुछ लोगों के लिए यहाँ पे ऐसा भी है कि अगर आप चाहते हो कि आप हायर सेल्फ के साथ जुड़ो तो यहाँ पे म्यूजिक थेरेपी का इस्तेमाल कीजिए, म्यूजिक के साथ वर्क कीजिए। और हेल्थ को लेकर के कोई प्रॉब्लम चल रही है तो अपने फ्रूट्स के ऊपर फोकस कीजिए। थोड़ा सा फ्रूट्स जो खास करके रसेदार है, जिनमें पानी बहुत ज़्यादा है, उनको ज़्यादा कंज्यूम कीजिए। तो यहाँ पे आपकी हेल्थ इशू में भी रिकवरी होते हुए फिर दिखाई देगी। ठीक है, चलिए और कुछ एनर्जीज देख लेते हैं आपके लिए क्या है और आपके लिए एनर्जीज कर्क राशि वालों के लिए please divine, please angels guide कीजिएगा और क्या एनर्जीज हैं। Page of sword, king of sword, the sun and five of pentacle. देखो, सबसे पहले मैं कहूँगी बहुत सारे आइडियाज़ आपके मन में आ रहे हैं। आप ना जानते हो कि कैसे इस सिचुएशन से निकलना है। बहुत सारे बल्ब आपके माइंड में चल रहे हैं। आप मिड वे भी जानते हो कि इस छलांग को मुझे कैसे लेना है। अगर मुझे छलांग नहीं ला ले, ले पा रहा हूँ तो मुझे कौन सा तरीका अपनाना है जिससे मैं इस, इस हील से इस हील तक पहुँच सकूँ। तरीका आपको पता है, लेकिन कहीं ना कहीं आप थोड़ा सा यहाँ पे अपनी एनर्जी में स्टक हो रहे हो, अपने आप को कॉन्फिडेंट नहीं रख पा रहे हो। थोड़ा सा कॉन्फिडेंट लेकर के आइए, किंग ऑफ सोर्ड की तरह बन जाइए।
और आप बन रहे हो। आपकी विजडम यहाँ पे दिखाई दे रही है, यहाँ पे आउल है। आप बहुत ही वाइजली हर चीज़ों को एक्ट करोगे, आपको पता होगा कि कहाँ पे मुझे यस कहना है, कहाँ पे नो कहना है, किसी को बात को कैसे कहना है, हर चीज़ आपको पता है और अपने आप को कैसे प्रोटेक्ट करना है ये भी आपको पता है। तो इन चीज़ों को अपने जीवन में उसको अप्लाई करना है आपको। और यहाँ पे सक्सेस है, यहाँ पे सक्सेस है। अगर पैसों को लेकर के प्रॉब्लम चल रही है तो कहीं ना कहीं विचार मंथन करना है कि क्या इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन है। फाइनेंशियल दिक्कत चल रही है तो भी इस फाइनेंशियल सिचुएशन से कैसे निकलूं, कैसे अपनी फाइनेंशियल सक्सेस को इम्प्रूव करूं। यहाँ पे खुद से आपको विचार मंथन करना है सैडनेस में बैठने की बजाय। और अगर लगता है कि आपको कि किसी की हेल्प लेनी चाहिए तो हेल्प लेनी चाहिए। यहाँ पे मैं अगेन कहूँगी, यहाँ पे भी अगर आपका इनर चाइल्ड कोई ट्रॉमा रहा है, कोई पुराना रिलेशनशिप से प्रॉब्लम रही है, तो यहाँ पे हीलिंग आते हुए दिखाई दे रही है। आप ना एक नई शुरुआत कर रहे हो, यूनिवर्स के साथ में अलाइन हो रहे हो। लेकिन यहाँ पे अगेन कहूँगी, ग्राउंडेड रहिएगा, टाइम से वर्क कीजिएगा, हो सके तो सूर्य, सूर्य आदित्य हृदय स्रोत का पाठ कीजिएगा। ये करते हो तो जीवन में सक्सेस ही सक्सेस आपकी लाइफ में हो रही है। याद रखिएगा, जैसा करोगे वैसा भरोगे, आपकी हेडलाइन ही यही रहेगी, जैसा करोगे वैसा भरोगे। ये, ये जो जीवन है इसी में सारा स्वर्ग नर्क है, कहीं बाहर नहीं है, स्वर्ग नर्क यही है, ठीक है। तो याद रखिएगा, आपके लिए कोई बड़ा फैसला आ रहा है, अपने आप को उतना ही ऑनेस्टली अपने वर्क में लगाइएगा। चलिए, अगर आपके मन में कोई प्रश्न है व्हील ऑफ फॉर्चून से, अगर आप चाहते हो यस और नो में कोई आंसर, तो चलिए जानते हैं व्हील ऑफ फॉर्चून आपको क्या जवाब देना चाहते हैं। जब तक मैं इसकी सफलिंग कर रही हूँ तब तक कि अपना प्रश्न अपने मन में दोहराइए और अपने ईश्वर का ध्यान कीजिएगा। कर्क राशि वालों के लिए क्या है यस और नो में आंसर, प्लीज़ डिवाइन गाइड कीजिएगा। नो, अभी कुछ चीज़ें हैं जो आपके लिए नो में आई हैं, मैं एक बार चेक करना चाहूँगी ये आपके लिए आंसर नो में क्यों आया है, क्यों अभी आपको डिवाइन वेट करा रहा है, क्यों अभी नो कह रहा है, ऐसा कौन सा कारण है, प्लीज़ गाइड कीजिएगा। ओके, अभी आपको अपने आप से लड़ना है, ठीक है, अभी अपने आप से लड़ना है क्योंकि आप किसी प्रकार की जिद में हो, ठीक है, किसी बैड हैबिट से अभी भी लड़ रहे हो, उससे निकलना है। जब आप निकल लोगे तभी आपका आंसर यस हो पाएगा। अगर आप चाहते हो अप्रैल मंथ में ये यस और नो में, तो अभी आंसर नो है, अभी खुद के साथ फाइट है, ठीक है। तो यस ये थी मेरी आपके लिए रीडिंग। रीडिंग पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। बाय।